सिकंदराबाद उज्जैन में महाकाली की भव्यता धूमधाम से चल रही है। भक्त बड़ी संख्या में आ रहे हैं। दूसरे दिन समारोह के हिस्से के रूप में प्रमुख क्षेत्र की घोषणा की गई। जोगिनी स्वर्णलता ने इस बार फील्ड कार्यक्रम में कुछ अहम बातों का खुलासा किया है। उन्होंने भक्तों पर क्रोध प्रकट करते हुए पूछा कि वे और कितने रूप बदलेंगे। स्वर्णलता ने भविष्यवाणी में देवी के निर्णय को ऐसे सुना जैसे वह भक्तों की पसंद के अनुसार खुद को नहीं बदल रही थी, लेकिन वह एक स्थिर रूप में रहना चाहती थी। उज्जैन महाकाली मंदिर के ईवो मनोहर रेड्डी ने हैदराबाद के बुजुर्गों, वैदिक विद्वानों और विशेषज्ञों से कहा कि वे रंगम को अच्छी तरह से सुने और उचित सलाह और सुझाव दें। ऐसा कहा जाता है कि मां ने अनुरोध किया कि चांदी के कवच को हर 10 साल में बदले बिना स्थायी रूप से स्थापित किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि माता की इच्छा के अनुसार उन्होंने कई प्रधानों से भी संपर्क किया है। साथ ही यह सुनिश्चित करने के लिए कदम उठाए गए हैं कि देवी के दर्शन करने आने वाले भक्तों को किसी भी तरह की परेशानी का सामना ना करना पड़े।
ఈ అమ్మవారి గురించి తెలిసిన పెద్దలందరినీ ఈ రంగం కార్యక్రమాన్ని ఒకసారి మీరు క్షుణ్ణంగా పరిశీలించి వారి యొక్క సలహాలను, సూచనలని నెల రోజుల లోపల దేవస్థానానికి ఇచ్చినట్లయితే దాని విషయంలో మేము చర్య తీసుకోవడానికి సిద్ధంగా ఉన్నాం. అయితే అమ్మవారు కోరింది ఏంటంటే ప్రతి పది, పది సంవత్సరాలకు, ఇరవై సంవత్సరాలకు ఒకసారి ఆ వెండి కవచాన్ని మారుస్తున్నారు. అయితే అలా ఎన్నిసార్లు మారుస్తారు, ఒక స్థిరంగా నాకు ఒక విగ్రహం ఏర్పాటు చేయమని ఉద్దేశంలో అమ్మవారు చెప్పడం జరిగింది. అయితే మేము దీని విషయంలో కొంతమంది పీఠాధిపతులను కూడా సంప్రదించడం జరిగింది. వారి నుంచి సలహాలు, పెద్దల సలహాలు అన్నీ తీసుకున్న తర్వాత దాని మీద మేము చర్య తీసుకోవడం జరుగుతుంది.
शहर में आषाढ़ बोनाल उत्सव चल रहा है। उत्सव के हिस्से के रूप में मंत्री तलसानी के निर्देशन में एक खाक गाड़ी जुलूस का आयोजन किया गया था। मंत्री तलसानी और श्रीनिवास गौड़ ने नृत्य किया। मंत्री महमूद अली और श्रीनिवास गौड़ ने मोंडा मार्केट डिवीजन के अद-, अदैया नगर कमान में फलाहारम गाड़ी का शुभारंभ किया। कमान से यह सिटी लाइट और बाटा होते हुए महाकाली मंदिर पहुंची। फलाहारम गाड़ी जुलूस से पहले पोतराजू, विभिन्न वेशभूषा, कलाकारों के प्रदर्शन और नृत्य के नि-, दर्शकों को मंत्रमुग्ध कर दिया। शोभा यात्रा में पुणे के कलाकारों द्वारा ढोल ताशा पाठक का विशेष आकर्षण बना।
कांग्रेस के वरिष्ठ नेता वीएच ने कहा कि पार्टी तभी मजबूत हो सकती है जब सब मिलकर काम करें। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी को पूरे देश के लिए लोग प्यार करते। उन्होंने कहा कि पार्टी में अंतर्राष्ट्रीय संघर्षों के कोई जगह नहीं। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता वीएच ने कहा कि पार्टी तभी मजबूत हो सकती है जब सब मिलकर काम करें। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी को पूरे देश के लिए लोग प्यार करते। उन्होंने कहा कि पार्टी में अंतर्राष्ट्रीय संघर्षों के कोई जगह नहीं। महिला कांग्रेस नेताओं ने गांधी भवन के सामने प्रधानमंत्री मोदी का पुतला फूंका। महिला कांग्रेस की प्रदेश अध्यक्ष सुनीता राव ने अब आवश्यक वस्तुओं पर जीएसटी कम करने की मांग की। सुनीता राव ने जीएसटी टैक्स बढ़ाकर आम आदमी पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि मोदी के सत्ता में आने के आठ वर्षों में पेट्रोल, डीजल, गैस और आवश्यक वस्तुओं की कीमतें आसान आवश्यक वस्तुओं की कीमतें आसमान छू गई हैं। उन्होंने चेतावनी दी कि मोदी को सत्ता से बेदखल करने तक कांग्रेस लड़ेगी। अंबरपेट में बीसी एसोसिएशन के राष्ट्रीय अध्यक्ष आर कृष्णैया ने केंद्र सरकार से मांग की है कि संसद के मानसून सत्र में बीसी बिल पेश किया जाए और विधानसभाओं में 50 फीसदी आरक्षण दिया जाए। अंबरपेट में बीसी एसोसिएशन के राष्ट्रीय अध्यक्ष आर कृष्णैया ने केंद्र सरकार से मांग की है कि संसद के मानसून सत्र में बीसी बिल पेश किया जाए और विधानसभाओं में 50 फीसदी आरक्षण दिया जाए। राष्ट्रपति चुनाव शांतिपूर्वक संपन्न हुआ। Chief returning officer PC Modi ने बताया कि संसद में निन्यानवे दशमलव अठारह फीसदी वोटिंग दर्ज की गई। भारत के चुनाव आयुक्त द्वारा संसद में मतदान करने की अनुमति दिए गए सात सौ छत्तीस मतदानों में से 730 से ने कहा कि उन्होंने मतदान किया। पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संसद भवन में हुए मतदान में वोट डाला। बाद में केंद्रीय मंत्री और सांसदों ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने आखिरी वोट डाला। विधायकों ने हैदराबाद और तेलुगु राज्यों में अमरावती में विधानसभाओं में स्थापित मतदान केंद्रों में मतदान के अपने अधिकार का प्रयोग किया। तेलंगाना के सीएम केसीआर और एपी सीएम जगन ने अपना पहला वोट डाला। एनडीए उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू और विपक्ष के उम्मीदवार यशवंत सिन्हा ने भारत के पंद्रहवें राष्ट्रपति के चुनाव के लिए चुनाव लड़ा। देश भर में चुने गए लगभग 4,800 सांसदों और विधायकों ने गुप्त मतदान के माध्यम से मतदान किया। 21 जुलाई को संसद भवन में वोटों की गिनती होगी और नतीजे घोषित किए जाएंगे। विजय उम्मीदवार 25 जुलाई को अगले राष्ट्रपति के रूप में शपथ लेंगे। हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन में एक बार फिर हड़कंप मच गया। अन्य सदस्यों ने अनुचित रवैये के लिए एचसीए अध्यक्ष अजहरुद्दीन की आलोचना की। बीसीसीआई के पूर्व अंतरिम अध्यक्ष शिवलाल यादव ने सनसनीखेज टिप्पणी की है कि एसोसिएशन में भ्रष्टाचार व्याप्त है। शिवलाल यादव, एचसीए के पूर्व अध्यक्ष अरशद आयुब, एचसीए के पूर्व सचिव शेष नारायण, पूर्व पदाधिकारियों ने मीडिया कॉन्फ्रेंस कर एसोसिएशन के चक्कर लगाने का आरोप लगाया। अजहर ने हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन में जूनियर्स चयन समिति नियुक्त की और इस दौरान एक तानाशाह की तरह काम किया है। हाल ही में एचसीए ने अध्यक्ष अजहर के बिना एक विशेष आम सभा की बैठक की। इस बैठक में शिवलाल यादव, अरशद आयूब, शेषु नारायण और महेंद्र के शामिल होने से विवाद खड़ा हो गया था। एपी सीएम जगन ने जिला अधिकारियों और आईटीडीए के अधिकारियों के साथ गोदावरी, कोनसीमा, एलुरु और अल्लूरी सीतारामराजू जिलों में स्थिति की समीक्षा की। उन्होंने तत्काल बाढ़ राहत, फसल क्षति का आकलन करने के अलावा प्रभावित क्षेत्रों की वर्तमान स्थिति के बारे में जानकारी ली। जगन ने अधिकारियों को बाढ़ प्रभावित जिलों में राहत कार्यक्रम तेज करने के आदेश दिए। बाढ़ पीड़ितों को 2025 किलो चावल, सब्जी, तेल और अन्य जरूरी सामान दिया जाए। वहीं एपीएसडीआरएफ की टीमों ने बाढ़ में फंसे 1181 लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया। बाढ़ पीड़ितों को खाने के पैकेट और पीने का पानी उपलब्ध कराया गया। शेष चलपति राव नाम के व्यक्ति ने 1965 से श्री रामकोटि लिखकर एक रिकॉर्ड बनाया। मंसूराबाद के रहने वाले उन्होंने 1965 से रामकोटि के लगभग छिहत्तर लाख पाँच सौ नाम लिखे और एक कीर्तिमान स्थापित किया। शेषा चलपति राव ने बताया कि रामकोटि नाम का लेखन वर्ष 1965 से शुरू हुआ था। उन्होंने कहा कि वे खाली समय में श्री राम का नाम लिखते थे। उन्होंने कहा कि वह लिखने के अलावा अपने बच्चों को भी श्री रामकोटि लिखने के लिए प्रोत्साहित कर रहे हैं। इको फ्रेंडली उत्पाद पेश करने वाली ई कॉमर्स कंपनी सस्टेन कार्ट ने जुबली हिल्स में एक रिटेल स्टोर खोला है। प्रसिद्ध अभिनेत्री और पशु संरक्षण कार्यकर्ता अक्किनेनी अमला और राज्य भ्रष्टाचार निरोधक निर्देशक शिखा गोयल ने संयुक्त रूप से नए स्टोर का उद्घाटन किया। कार्यक्रम में अमला और शिखा गोयल के साथ फिल्म अभिनेता सुमंत, मेगास्टार चिरंजीवी की बेटियां सुष्मिता और श्रीजा, फिल्म अभिनेत्री निहारिका, अभिनेत्री मंचू लक्ष्मी और फिल्म निर्देशक शशिकिरण ने भाग लिया। और सभी फिल्म हस्तियां एक ही मंच पर नजर आई और फैंस का मनोरंजन किया। अक्किनेनी अमला ने कहा कि कई प्राकृतिक उत्पादों को एक मंच पर लाना सराहनीय है। ऐसा कहा जाता है कि पर्यावरण के अनुकूल उत्पाद बहुत अच्छा करेंगे। सस्टेन कार्ट की सह संस्थापक शिल्पा रेड्डी ने कहा कि अर्बन किसान और ट्राइब कॉन्सेप्ट जैसे ब्रांड पर्यावरण के अनुकूल उत्पाद उपलब्ध कराने के उद्देश्य से उपलब्ध कराए गए हैं।
Sustain Cart is a result of uh, a great vision by Kranti and Shilpa. And I'm so proud to be here for this inaugural. I think this is a movement very dear to my heart. Sustainable living is something that we can all aspire for. Um, Shilpa and Kranti don't just talk about it. మామూలుగా అందరూ మాట్లాడుకుని వెళ్ళిపోతాము, బట్ ఇద్దరు సృజనాత్మకంతో ఎంత పట్టుదలతో ఈ సస్టైన్ కార్ట్ స్థాపించారని నాకు చాలా సంతోషం. I'm delighted to be here. I wish you all the very best. I'm going to be your um, customer, your sure customer. <laughs> And uh, I will definitely promote this in all my circles.
प्रसिद्ध डिजाइनरों द्वारा बनाए गए कपड़ों और आभूषणों शहरवासियों के लिए विशेष रूप से प्रभावित कर रहा है। बंजारा हिल्स स्थित ताज कृष्णा होटल में आयोजित सूत्रा प्रदर्शनी का उद्घाटन उदीयमान अभिनेत्री श्रावती ज्योति ने किया। अभिनेत्री श्रावंती ने शो में स्थापित विभिन्न स्टॉलों पर जाकर और नए डिजाइन उत्पादों को पेश करके प्रशंसकों का मनोरंजन किया। उन्होंने कहा कि उन्हें ऐसी साड़ियां पसंद है जो भारतीय संस्कृति और परंपराओं को दर्शाती है। आयोजकों ने बताया कि तीन दिनों तक चलने वाली इस प्रदर्शनी में देश भर में 250 मशहूर डिजाइनर कपड़ों के लेटेस्ट डिजाइन पेश करेंगे। इस मौके पर कई मॉडल्स ने प्रोग्राम में हिस्सा लिया और फोटो खिंचवाए।
Hi, I'm at Sutra exhibition. Lot of amazing jewelries, clothes, everything. It's a Rakhi and Teej special. Uh, it's at Taj Krishna, Banjara Hills on 18, 19, 20th. Please come, have a look, gift your sisters, it's Rakhi, gift your wives, it's Teej, and it'll be amazing. I'm here. I'm gonna go shop now. <laughs> Thank you.
Rajendra Nagar थाना क्षेत्र के हिमायत सागर में सड़क दुर्घटना में अप्पा जंक्शन से शमशाबाद की ओर जा रही एक लॉरी पलट गई। चालक की लापरवाही के कारण हिमायत सागर पहुंचते ही लॉरी सड़क किनारे लगे पेड़ से टकराकर पलट गई। चालक और क्लीनर को मामूली चोटें आई हैं। सूचना मिलती है कि पुलिस मौके पर पहुंची और घायलों को अस्पताल पहुंचाया। पलटी हुई लॉरी को आउटर रिंग रोड से सर्विस रोड पर ले जाया गया। कुतुबुल्लापुर इलाके में हादसा हुआ। गुंडला पोचम्मापल्ली तालाब में एक व्यक्ति का शव मिला, जिससे स्थानीय लोगों में सनसनी फैल गई। शव मछली पकड़ने गए मछुआरों को मिला और पुलिस को सूचित किया। मृतक की पहचान महाराष्ट्र के वागरी उत्तम के रूप में हुई है। वह गुंडला पोचमपल्ली में मजदूर कर अपना जीवन यापन कर रहा था। इसी महीने की तीन तारीख को उसकी पत्नी ने उसे शराब पीकर घर आने पर फटकार लगाई थी। उत्तम बाहर गया और घर नहीं लौटा। इसी महीने की चौदह तारीख को परिजनों ने पेट बशीराबाद थाने में शिकायत दर्ज कराई थी। हाल ही में जब कुछ लोग गुंडला पोचमपल्ली तालाब में मछली पकड़ रहे थे तो उन्हें साइकिल के साथ व्यक्ति का शव मिला और पुलिस को सूचना दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को बरामद कर मृतक की पहचान उत्तम के रूप में की है। पुलिस इस बात की जांच कर रही है कि उत्तम साइकिल सहित तालाब में गलती से गिर गया या फिर कोई और कारण था। शव को पोस्टमार्टम के लिए गांधी अस्पताल भेज दिया गया। आसिफ नगर में दोपहिए वाहन चोरी में शामिल आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी के पास से आठ बाइकों बरामद की गई है। पुलिस ने बताया कि इनकी कीमत पाँच लाख रुपए होगी। Commissioner task force south zone team Hyderabad ने आसिफ नगर पुलिस के साथ आसिफ नगर, हुमायूं नगर, टप्पच बुतरा, मंगलहाट, बोयनपल्ली पीएस के इलाके में बाइक चोरी में शामिल आरोपी वेंकटेश को गिरफ्तार किया। पुलिस ने बताया कि आरोपियों के खिलाफ बाइक चोरी के 20 मामले पहले से ही दर्ज है। लोकप्रिय निर्देशक मणिरत्नम की पोन्नियिन सेल्वन एक विवाद में फंस गई है। सेल्वम नाम के एक वकील ने यह आरोप लगाते हुए अदालत का दरवाजा खटखटाया कि चोला साम्राज्य की पृष्ठभूमि पर बनी इस फिल्म में ऐसे दृश्य है जो चोलों को गलत तरीके से पेश करते हैं। भारत ने आईसीसी ओडीआई रैंकिंग में अपनी स्थिति में सुधार किया है। अब तक चौथे स्थान पर मौजूद टीम इंडिया ने इंग्लैंड पर जीत के साथ तीसरा स्थान हासिल किया है। इंग्लैंड पर दो एक वनडे सीरीज जीत के बाद भारतीय team ICC one day team ranking में तीसरे स्थान पर पहुंच गई है। पाकिस्तान को चौथे स्थान पर धकेलने वाली टीम इंडिया 109 अंकों के साथ तीसरे स्थान पर पहुंच गई है। पाकिस्तान की टीम 106 रेटिंग अंकों के साथ चौथे स्थान पर है। टीम इंडिया के खिलाफ वनडे सीरीज हारने के बावजूद इंग्लैंड ने 121 रेटिंग अंक के साथ दूसरा स्थान बरकरार रखा। न्यूजीलैंड की टीम 128 रेटिंग अंकों के साथ आगे चल रही है।